अभी ग्लोबली एक न्यूज काफी ट्रेंडिंग कर रही है और उसमें बताया जा रहा है कि लुकाशेंको को पुतिन के द्वारा जहर दिया गया है, पॉइजन दिया गया है। क्या यह संभव है कि एक देश के राष्ट्रपति को जहर दिया जा सके? बेलारूस के राष्ट्रपति जब मुलाकात करते हैं पुतिन के साथ में तो उसके बाद में उनकी तबीयत खराब हो जाती है, हालत बिगड़ने लगती है और मॉस्को के एक हॉस्पिटल में उनको एडमिट करना पड़ता है। यह व्यक्ति वाकई में खतरनाक है, विश्वास जो है वो तो किया ही नहीं जा सकता है, लेकिन इस व्यक्ति के अंदर जो पैट्रियटिज्म है, राष्ट्रवाद है, इसकी जितनी तारीफ करें उतनी कम होगी। जर्मनी का हिटलर आप लोगों को सभी को याद होगा, उसने अपने देश से इतना प्यार किया कि अपने देश को बचाने के लिए और बनाए रखने के लिए जो पड़ोसी देश थे उनसे दुश्मनी उसने मोल ली थी। और आप लोग को पता है कि जर्मनी के ऊपर जो कर्ज लगाया गया था 2010 के अंदर जर्मनी वो कर्ज उतार पाया है, लेकिन फिर भी जर्मनी यूरोप के अंदर सबसे बड़ी इकोनॉमी बनकर खड़ा हुआ है। 1991 के अंदर जब बर्लिन की दीवार गिरी थी, उसके बाद में सोवियत संघ जो रूस था, यूएसएसआर, उसका विघटन हुआ था। 1991 से लेकर अब तक ऐसा पहली बार हुआ है कि जब, जब रशिया किसी कंट्री में न्यूक्लियर वेपन जो है उनको एस्टेब्लिश कर रहा है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग न्यूज की तरफ। ये जो व्यक्ति आप लोग देख रहे हैं यह है लुकाशेंको, अलेक्जेंडर लुकाशेंको, नाम ही बड़ा गजब का है, है ना। चलिए देखिए, एक न्यूज है, एक ट्वीट मैं आप लोगों को दिखाता हूं। जैसे भारत के अंदर होता है कि कोई भी काम अगर प्रधानमंत्री कर रहे हैं तो विपक्ष की पार्टी जो है वो बड़ी खींचतान करती है। जैसे आपने अभी संसद का उद्घाटन देखा था, इनॉग्रेशन देखा था, उसके बाद में विपक्ष की पार्टियों ने बड़ा जो है वो तंज कसा था, यानी कि 19 दल तो पार्टिसिपेट करने से इनकार कर रहे थे। ठीक वही घटना यहां पर है। ये जो व्यक्ति आप लोग देख रहे हैं, नाम जो है वो बड़ा अटपटा है, प्रोनाउंसिएशन करने में भी प्रॉब्लम आती है, लेकिन ये जो है वो विपक्षी पार्टी के लीडर हैं जिन्होंने ये कहा कि जब लुकाशेंको पुतिन के साथ में मुलाकात करते हैं उसके बाद में अर्जेंटली उनको ट्रांसपोर्ट किया गया मॉस्को के सेंट्रल क्लिनिकल हॉस्पिटल के अंदर, जहां पर उनकी तबीयत जो है वो बिगड़ गई है। उन्होंने ही आरोप लगाया कि क्या लुकाशेंको को पुतिन के द्वारा जहर दिया गया है, पॉइजन दिया गया है। पुतिन ऐसा करेंगे ही क्यों? सबसे बड़ी बात है कि पुतिन जो है वो यूक्रेन वॉर को जीतने के लिए और पश्चिमी देशों को जवाब देने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। यह बताया जाता है कि बेलारूस पर, कजाकिस्तान पर बेहतरीन कंट्रोल करने के लिए यह संभव है, विपक्ष ने यह आरोप लगाए। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि बेलारूस के जो प्रेसिडेंट है अलेक्जेंडर लुकाशेंको, उनकी विपक्षी पार्टी के अंदर ये जो व्यक्ति हैं वो खड़े हैं, नाम थोड़ा सा अटपटा है। अगली बार प्रेसिडेंट के इलेक्शंस के लिए ये खड़े होने वाले हैं, इसलिए काफी ज्यादा है वो फास्ट फॉरवर्ड होकर सामने आ रहे हैं। बहुत सारे न्यूज चैनल जो है, मीडिया हाउसेज ने इसको कवर किया है इस न्यूज को ही, लेकिन इस सिक्के का दूसरा पहलू भी है।
एक न्यूज़ और है हमारे सामने जिसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि बेलारूस के जो प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने ये अनाउंस किया कि अगर किसी भी देश को न्यूक्लियर वेपन्स लेने हैं तो वो रशिया की शरण में जा सकता है। 1991 के अंदर जब यूएसएसआर का विघटन हुआ था, उसके बाद से अब तक पहला देश ऐसा बेलारूस है जिसके अंदर न्यूक्लियर वेपन्स जो है उसको तैनात किया गया है। साथ में अब आप लोग सोचेंगे कि सर आखिरकार इन दोनों के बीच में बातचीत ही क्यों हुई? लुकाशेंको और पुतिन के बीच में बातचीत क्यों हुई? क्या बातचीत कर रहे थे ये लोग? ये बेसिकली कजाकिस्तान के मैटर को लेकर बातचीत कर रहे थे कि अगर कजाकिस्तान को भी हमारे साथ में मिला लिया जाए तो हमारी पावर जो है वो और बढ़ जाएगी। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, लुकाशेंको जो है, यानी कि 25 मार्च की डेट मैं आप लोगों को बताता हूँ कि 25 मार्च की जो डेट थी, इस डेट को पुतिन ने अनाउंस किया था कि हम लोग बेलारूस के अंदर न्यूक्लियर वेपन जो है वो एस्टेब्लिश करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि यूएसए जो है, यानी कि अमेरिका बहुत पहले से ऐसा करता हुआ आया है, उसने यूरोप की कई कंट्रीज़ के अंदर अपनी न्यूक्लियर मिसाइल जो है उनको तैनात कर रखा है। यही नहीं, ब्रिटेन ने रिसेंटली जो है यूक्रेन को यूक्रेन को एक सेल जो है वो प्रोवाइड करवाया था। अभी मैं आप लोगों को पिक्चर दिखाऊँगा। तो ये तो है बेलारूस, फिर है ये रशिया और फिर है कजाकिस्तान। बेसिकली बेलारूस और कजाकिस्तान जो रशिया जो है वो दोनों आपस में बातचीत कर रहे थे कि कजाकिस्तान जो है इसको आपस में जो है यानी कि इसके साथ में मिला लिया जाए। कजाकिस्तान का ये जो आप लोग नदर्न बॉर्डर देखेंगे तो यहाँ पर आप लोग को मिलेगा कि एथनिक रशियन ग्रुप जो है वो यहाँ पर जो है बहुत तादाद में रहते हैं। कजाकिस्तान एक ऐसा कंट्री है जो कि एशिया के अंदर सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री है। ध्यान रखिएगा ये बात आप लोग, ठीक है। अच्छा, ये देखिए, ये इमेज है, ये है armour piercing shell. Armour shell है एक, इसको ब्रिटेन ने जो है, ब्रिटेन ने यूक्रेन को सप्लाई किया और फिर ये बात पता लगी किसको, रशिया को। रशिया ने ये कहा कि ये जो हथियार पहुँचा है यूक्रेन के अंदर, ये जो हथियार जो है वो यूक्रेन के अंदर पहुँचा है, तो यूक्रेन में पहुँचने के बाद इसमें फाइंड आउट किया गया कि इसके अंदर यूरेनियम है। तो ब्रिटेन ने ऑलरेडी जो है वो न्यूक्लियर मटेरियल सप्लाई जो है वो कर चुका है यूक्रेन के अंदर, ठीक है। इसलिए रशिया कहता है कि हम क्यों पीछे रहे, इसलिए बेलारूस के अंदर न्यूक्लियर वेपन जो है उसको तैनात किया है। अगर हम लोग पूरे विश्व के अंदर देखें तो नॉर्थ कोरिया के पास में 20 जो है वो परमाणु बम है, इसराइल के पास में 90 है, पाकिस्तान के पास में 165 है, भारत के पास में 160 है, ब्रिटेन के पास में 225 है, फ्रांस के पास में 290 है, चाइना के पास में 350 और अमेरिका सबसे ज्यादा जो कि दूसरों दूसरे देशों को सिखाने की कोशिश करता है, वहाँ पर देखिए सबसे ज्यादा परमाणु हथियार इसी के पास में है। भारत एनपीटी पर इसलिए साइन नहीं करता है, वो ये कहता है कि अमेरिका इतना डेवलप कर चुका है तब जाकर ये दूसरे के ऊपर प्रतिबंध जो है लगाना चाहता है, जबकि इंडिया जो है वो अभी डेवलप कर रहा है, हमारे पास में वो टेक्नोलॉजी नहीं आई है। अगर हम लोग एनपीटी पर साइन कर देंगे तो हम लोग जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स नहीं ले पाएँगे। तो अमेरिका और रूस आप लोग देख सकते हैं कांटे की टक्कर है यहाँ पर, ठीक है।
तो ये था लेक्चर और आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा। तो देखिए अभी ग्लोबली ये जो आप लोग सिनेरियो देख रहे हैं, आप लोग ये मान सकते हैं कि वर्ल्ड वॉर थ्री के दौर के अंदर आप लोग जी रहे हैं। ठीक है? तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, लेकिन फिर भी जाते जाते आप लोगों से एक क्वेश्चन है। आप लोग मुझे ये बताइए कमेंट सेक्शन के अंदर कि हिरोशिमा और नागासाकी पर जब एटॉमिक बॉम्ब गिराए गए थे, उनकी डेट्स क्या थी? डेट्स मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।